पंजाब से है अम्रित गोर जी स्वागट हैापका sasrikार मैं सस्रियकार मैं प्र लोगरम है तक में बहुत लोग्त लोग सामनों ससरीकार जी इह ही स्वागट आपका बहुत बहुत पंजाब वालो आँ जी तानवाजी वही पूब्त प्रोग्राम है इसका बहुत लोगता पराकर दूधा कर दूधा हो चुक्री वां मिननो गोट्टानी प्रॉब्म है जी मैंनो मैं गाउन सुध्या खा देगें गानागाउना पर कि रिला कि सुट एक हो कल में जारे काट जारे कि अपूल meu लॉंख आने। उफे MINवा इना पाटना मोण जाए आगा ही प्राठ सुटावा मतिता है? अधने करें दो नहां वने साल सांता का मेरें, जो अधनी, आठास साल आपकोया अर Magic में हैं आख , वक्ति अथारा साल के था यह का हां अधने आएवते थासाल है मैनने आठी साल का जाएँ अब बुलिए मैं तरकन बाद यह मेरी इक मेन बलेड बाद दा जी मेरा अब बलेड दिल की धड़कने बढ़ती है है जी चीक ठीक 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 और कोई सवाल तो नहीं आपका मैं मोर कोई सवाल तरकन बाद यह मेरी बाद यह अच्छ ठीक है धड़कन बढ़ती है जी हां देखें धड़कन यानि पज बढ़ जाना भी एक बीमारी है और अगर हमारा खूल जरूरत के मुताबिक जरूरत के लिहाद से पतला हो तो हमारे दिल बड़ा अच्छा रहता है धर्कने भी कंटॉल में रहती है अगर ब्लड में चर्बी है यानि कॉलिस्टॉल है गाड़ा है खूल तो नमक जैतून और खाने का सोड़ा एक एक शुटकी दिन में दो बार खाएं पानी में मिलाकर तो इस से आपका अगर वजन बढ़ा हुआ है वो भी कम होता है ऐसे तीन चार किलो वजन कम होता है हर महीन एक चुटकी नमक जैतून एक चुटकी खाने का सोड़ा खाएं और खून से चर्बी निकलती है दिल की धरकन कंटॉल होती है और हार्ट ब्लॉकिज होता है उसको भी का सोड़ा गौंसी आप खाई रहे है अधा अधा गिराम खाना होता है दिन में दो बार आपको फाइदा शुरू हो गया है बहुत ज़दे आपको पूरा फाइदा मुम्किन है तो पंजाब वालों आप लोग बहुत महनती होते हो और वजन कंट्रोल करें और महनत कम करें जाड़ों पहुचा बिलकुल ना करें वेस्टन ट्वालेट का इस्तवाल करें तो जन्दी फाइदा होना मुम्किन है बच्ची साप नहीं बोलती आठ साल की है हाँ देखिए यह जो बदाम का तेल अच्छे किसम का दो चम्मच रोजाना दूद में मिलाकर उन्हें पिला खाने का अच्छा मीठा तेल रोगने बदाम शीर लिए मीठे बदाम का तेल दो चम्मच उनके दूद में या सबजी सालन में मिलाकर इसका तेल पिलाया करें पच्ची को भी फाइदा होना मुम्किन है इनको गब्स की शिकायत है गैस बनती है हाँ कब्स का मैंने जवाब दिया कि आप नमक जयतून और खाने का सोटा इस्तमाल करें आपको पेट गैस कब्स और बहुत सारी बीमारियों से इजात मिलना मुम्किन है तो अम्रित मैम आपकी जित्ती बात हमें समझ में आ पाई हमने सभी के जवाब आप तक पहुंचा दिये हैं मैम कोई सवाल अगर आप कर रहे गया है तो आप हमारे हेलप लाइन नंबर पर भी कॉंटार कर सकती है कोशिश यही रही है कि आपको सभी नुस्के बता दिये गए हैं दर्श को अगर आप लोगों की कॉल भी कारेक्रब में नहीं लग पाती है तो 24 आर्स आप कभी भी यानि कि आप कभी भी ज करना चाहते हैं कोई भी अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हेल्प लाइन नंबर पर आप कॉंटाक कर सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है सतीश कुमार जी स्वागत है आपका हालो है जी सर बताईए सवाल करिए जी मैं यहां से यूपी से जी मुझे इसकीन में दिक्कत है मेरे हाथों में सुजन है और चंबडी खराब होगी एज कितनी है आपकी मेरी यह जी और ताविस पर ठीक है सर जी हम देखिए एक नस्वा तो है आपकी स्कीन के लिए और चंबडी की खराबी के लिए आप बना लें वो और इस्तमाल करें तीन-चार महीने लगाता रहा है अलसी तो यूपी वाले जानते ही हैं अलसी क्या होती है अलसी खरीद ले तो चार सो गिराम अलसी और क्योंकि उसमें कंकर पत्थर भी मिले होते हैं बारिक-बारिक तो उन्हें साफ करके अलसी तीन-चार सो गिराम खरीद कर और हलका सा भूल कर पौडर बना कर रख ले हलक आपको एक चम्मच खाना है, सुबह खाली पेट और एक ये दो गिलास पानी लें, उसमें एक चुटकी खाने का सोडा, जो आपके किचन में मीठा सोडा कहलाता है, एक चुटकी खाने का सोडा मिला है, और एक चुटकी नमक जैतून, नमक जैतून असली लें, ये नकली आसानी से असली ले सकते हैं लेकिन नमक जैतुन नकली बहुत मिलता है ये वो नमक है जो संसार में नमकीन नहीं होता और दिखने में नमक जैसा लगता है ये सो ग्राम खरीद ले एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिलाएं एक ग्लास ये दो ग्लास और एक चुटकी खाने का सोड़ा मिला इस पानी से एक चम्मच अल्ची खा लिया करें रोजाना एक बार या दो बार खाने से पहले बाद में भी ले सकते हैं अगर दुद पड़े तो यह आप लगाता तीर चार महीने इस्तेमाल करें तो आपको फाइदा मुपी लखना उसे हैं तहसीन जी स्वाग वाल इसलाम जिन्दाबाद खैरियत है एक चिन्दाब अल्हम्दुल्ल्ह आप बता है आप सब खेर है अल्ला का बड़ा इस्तान आप बता है कैसी है जी अल्हम्दुल्ल्ह ठीक है बस फोड़ी सी दर्वेत ने ठीक है बस अब आपके नुश्के बे रहा हैं तो इंशाला जाएं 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 जाए जहां पर घरी का डायल होता है उस जगह की हट्डी उठी हुई अल्ला जाने वो गोस उठा है यह नहीं परता है उसे डॉक्टरों को दिखा है तो वो कहते हैं हट्डी है मतलब वो है और इंजेक्शन लगेगा ठीक हो जाएगी लेकिन एक तो इंजेक्शन पिनोंने लगवा अधा भी जी तीदे हाथ में अच्छी कांसी आदा इंच के बराबर उठी हुई है तो खराब लगती देखने में जड़त बगरा कुछ नहीं होती है लेकिन देखने में खराब लगती जो देखता है वो तो उपता है कि यह क्या है यह चीछ जानना थी ठीक है मैम जी दिख पर रोटी बनाएं ऐसी मोटी शी जो ज्यादा सेके नहीं और वो रोटी गरम गरम इस पर बांदी है इतनी गरम जितनी बरदाश कर सके लेब बना ले एक हल्दी का हल्दी का लेब सा बना के वो यहां पर बांद कर और गरम गरम रोटी इस पर रखकर बांदने राद बनने जाई से, ऐसा आप हफते बार करके देख लें, अगर वो बैठ गई तो बहुत अच्छा है, ये तो उनका सवाल है, और ये जो चुकंदर है, इसकी तासीर गरम है, और इसको खून बनाने के लिए इस्तमाल किया जा सकता है, जिनमें खून की कमी हो, और दस्तावर भी है, या जब भी इसे इस्तमाल करें, याद रखें कि इसको अगर एक गिलास जूस पी लिया जाए, तो हमें पेशाव और लेटिंग दोनों सुर्ख रंके आने लगते हैं, तो घबराया नहीं जाए इससे, बलकि अपने कोर्स पूरा करें, कम जादा करके आप इसे इसे इस्तमाल क सकते हैं, और गूलर के फूल, क्या गूलर के फल, गूलर एक फल है, फूल भी है इसके, तो ये काबिज बहुत होते हैं, कब्स बहुत करते हैं, जब भी इने इस्तमाल करें, तो किसी भी मरद में इस्तमाल करें, मैं अक्सर इसमें इसके पत्ते या गूलर इस्तमाल कराता ह पत्री के लिए, तो ऐसी कोई चीज ले जिससे आपका हजम अच्छा रहे, हजम होने वाले चीज भी कोई खाले, जैसे सौफ खाले, धनिया खाले, या कोई भी दवा ले ले, तब यह आपको पूरा फाइदा पहुंचा सकते हैं, कनातक से हैं, सलमा, स्वागत है आपका, स्वालाकुम हम अच्छा, समॉज हम अच्छा सितों這些 मृट आपका,דई का वैंसा की बढूत आपका, वो खजा रही है, ऐसा खजाएबात लाल होती होती है, हाउर होती है, वो खुझिली बहुत हो अरी है, लाल-ला हो रहे है, बरस में दो बार के उसे होती है, तीक, अर दूबला पता जे है, आज साल का है बच्टा मेरा, हूर एक सावाल है, मिर भेहन का येस येस आर बढ़ा थी के न हम दिखिए E-S-R में नमक जैतुन और अलशी का पॉड़र है, अलशी को हलका सा भून कर इसका पॉडर आदा चम्मच या यह चम्मच खाएं और एक चुकी नमक जैतुन दे तो इनका E-S-R कंट्रोल हो सकता है और इसका कंट्रोल होना ज़रूरी नहीं तो हम हमारे infections बहुत ज्यादा हो जाते हैं और बच्चे को जिसको चिकन पॉक्स हुआ है तो खास तोर पर उसको समझाएं और आप भी ख्यार लखें कि खुजाना नहीं है अगर कही दाने हैं और लाल हो या काले हो तो ऐसे सैला ले अच्छा पानी ना डाले तेल लगा ले नारियल का तेल लगा ले तो पुझली तो दूर होगी और एक दो दिन और रहेंगे फिर ये अपना जड़ जाएंगे और आपका बच्चा अच्छा होने वाला है मुनक्का और हुबकला दें इन्हें मुनक्का वो होता है जिसमें बीज होता है किश्मिश जैसा होता लेकि उसमें बीज होता है उसे मुनक्का कहते है मुनक्का को खोले उसमें से उसका बीज निकाल दे और जितना बीज उसमें था उतनी ही खुबकला खुबकला एक दवा का नाम है जो बारिक-बारिक दाने होत इससे उसका ये चिकन पॉक्स की बीमारी अच्छी होना मुम्किन है महराश्च्र से हमारे साथ लक्षमी बाई जी है लेकिन उससे पहले आप सभी को बताना चाहूंगे कि आप अब हकीम सहाब के यूट्यूब चानल से भी जुर सकते हैं जहां पे आप लोग अंगिनत नुसके हकीम सहाब के जान सकते हैं किसी भी रोग से संबंधित और जुतने भी कॉलर्स का हमने इंट्रिव्यू लिया है कैसे वो खुद को सिहतमंद रखते हैं कौन-कौन से नुसके उन्होंने हकीम सहाब के अपनाए हैं और ऑपरेशन तक से बच गए हैं और कितने लोगों की उन्होंने मदद की हैं यह सब इंट्रिव्यू भी आप हकीम सहाब के यूट्यूब चानल पर जाके देख सकते हैं जैसे कि आप लोगों को कारेकरम की शुरुवात से लेकर अंत तक हकीम सहाब एक चीज बोलते हैं कि जो भी चीज वो बत सकते हैं कि कौन सी चीज कैसी होती है तो यूट्यूब पर जाइए टाइप कीजिए हकीम सुलमान खान चानल को सब्सक्राइब कीजिए